चैनल। स्टूडेंट्स, आज हम क्लास सिक्स्थ वसंत भाग एक से Chapter नंबर 1, जिसका शीर्षक है vah chidiya jo, इसके MCQ क्वेश्चंस देखेंगे। इसके जो भावार्थ है मैं आपको प्रीवियस वीडियो में बता चुकी हूँ, जो आप हमारे कमेंट बॉक्स के लिंक के थ्रू देख सकते हैं। तो इस Chapter में जो है ये एक कविता के रूप में दिया गया है और इसके लेखक हैं केदारनाथ अग्रवाल जी, जिन्होंने एक चिड़िया के बारे, नीली छोटी सी चिड़िया के बारे में बताया है कि वो किस तरीके से एक बूंद पानी पीने से और एक दाना, मतलब जितना दाना उसको खाने को मिलता है उससे ही वो संतोष कर लेती है। तो इसमें एक नीली चिड़िया के बारे में बताया गया है। तो चलिए देखते हैं इसके हम MCQ क्वेश्चंस। क्वेश्चन फर्स्ट है, विजन का अर्थ होगा। इसके ऑप्शन से ए भीड़ भाड़, बी सज्जन, सी निर्जन जंगल और डी नगर। तो विजन का अर्थ क्या होता है? विजन का अर्थ होता है निर्जन जंगल, मतलब एकांत। तो ऑप्शन सी यहाँ पे क्या है? राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है, चिड़िया नदी का दिल टटो टटोल कर क्या ले जाती है? इसके ऑप्शन से ए मछली, बी कमलनाल, सी जल का मोती, डी पेड़ की पत्ती। तो चिड़िया जो है नदी का दिल टटोल कर क्या ले जाती है? न, दिल का, आ, नदी का दिल टटोल कर जो है जल का मोती ले जाती है, मतलब जल की बूंद को ले जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जुंडी का क्या अर्थ है? इसके ऑप्शन से ए मक्का, बी गेहूं की बाली, सी धान की बाली, डी ज्वार की बाली। तो जुंडी शब्द का क्या अर्थ होता है? जुंडी शब्द का जो अर्थ होता है वो होता है ज्वार की बाली। तो ऑप्शन डी यहाँ पे राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है, चिड़िया आनंदपूर्वक क्या खाती है? इसके ऑप्शन से ए दूध भरे ज्वार के दाने, बी दूध भरे मक्का के दाने, सी दूध भरे गेहूं के दाने और डी दूध भरे धान, धान के दाने। तो चिड़िया जो है आनंदपूर्वक क्या खाती है? चिड़िया जो है आनंदपूर्वक दूध भरे ज्वार के दाने खाती है। ऑप्शन ए यहाँ पे राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चिड़िया के पंख कैसे हैं? इसके ऑप्शन से ए पीले, बी काले, सी लाल, डी नीले। तो ये इसका आंसर तो आप सभी को पता ही होगा, तो आप मुझे इसे कमेंट में बताइए। अब देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वो छोटी चिड़िया, उचित शब्दों से पंक्ति को पूरा कीजिए। तो इसके ऑप्शन से ए संतोषी, बी मुंह बोली, सी गर्बीली, डी उपयुक्त सभी। तो वह छोटी चिड़िया, वह छोटी चिड़िया कैसी है? मुंह बोली है। तो ऑप्शन बी यहाँ पे क्या होगा? राइट होगा कि वह छोटी मुंह बोली चिड़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, चिड़िया किसके लिए गाती है? इसके ऑप्शन से ए अपने मित्रों के लिए, बी बूढ़े वन बाबा के लिए, सी अपने बच्चों के लिए, डी संगीत प्रेमियों के लिए। तो चिड़िया किसके लिए गाती थी? वो गाती थी बूढ़े वन बाबा के लिए। ऑप्शन बी यहाँ पे राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चिड़िया को किन चीज़ों से प्यार है? इसके ऑप्शन से ए नदी से, बी जंगल से, सी अन्न से, डी उपयुक्त सभी से। तो जो चिड़ी, जो चिड़िया है, इस जो कविता है उसमें अन्न का भी जिक्र हुआ था फर्स्ट, फर्स्ट पंक्तियों में, सेकंड पंक्तियों में जंगल था और थर्ड पंक्तियों में नदी थी। तो इसका ऑप्शन जो डी है वो क्या है? राइट है, उपयुक्त सभी। उसे इन तीनों चीज़ों से प्यार था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मुंह बोली का अर्थ है। तो इसके ऑप्शन से ए सबके साथ बोलने वाली, बी मुंह से बोलने वाली, सी कम बोलने वाली, डी अधिक बोलने वाली। तो मुंह बोली का क्या अर्थ होता है? मुंह बोली का अर्थ होता है सबके साथ बोलने वाली। तो ऑप्शन ए यहाँ पे क्या है? राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वो चिड़िया जो कविता के कवि कौन है? तो इसके ऑप्शन हैं A Shamsher Bahadur Singh, B Kedarnath Agarwal, C Subhadra Kumari Chauhan और डी सुमित्रानंदन पंत। तो वह चिड़िया जो कविता के कवि जी कवि हैं वो कौन है? केदारनाथ अग्रवाल। तो ऑप्शन टू यहाँ पे राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, चिड़िया को पसंद है। इसके ऑप्शन से ए फल, बी सब्जी, सी अनाज के दाने, डी मिठाई। तो चिड़िया को क्या पसंद था? चिड़िया को पसंद था अनाज के दाने। तो ऑप्शन सी यहाँ पे राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, चिड़िया किसके लिए गीत गाती है? इसके ऑप्शन से ए नदियों के लिए, बी संगीत प्रेमियों के लिए, सी जंगल के लिए, डी अपने मित्र के लिए। तो चिड़िया किसके लिए गीत गाती थी? जंगल के लिए गीत गाती थी। तो ऑप्शन सी यहाँ पे राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, चिड़िया को अनाज के दाने बहुत अच्छे लगते थे क्यों? इसके ऑप्शन से ए इससे चिड़िया का पेट भरता है, बी इससे चिड़िया को प्यार है, सी अनाज के दाने का स्वाद उसे पसंद है, डी उपयुक्त सभी। तो चिड़िया को अनाज के दाने अच्छे लगते थे, क्यों अच्छे लगते थे? ये चारों ऑप्शन सही है, मतलब इसका राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, चिड़िया किसका दिल टटोलती है? इसके ऑप्शन से ए नदी का, बी मछली का, सी अपने साथियों का, डी फूलों का। तो चिड़िया किसका दिल टटोलती है? नदी का दिल टटोलती है। तो ऑप्शन ए यहाँ पे राइट है। स्टूडेंट्स, ये चैप्टर बहुत छोटा सा था, इसके इसलिए इसके एमसीक्यू क्वेश्चंस भी थोड़े कम ही हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम इसके क्वेश्चन आंसर के साथ मिलेंगे। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, लाइक भी करिए और हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना ना भूलिए। वहाँ पे आपको सभी सब्जेक्ट की पीडीएफ मिल जाएगी।
मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसके क्वेश्चन आंसर के साथ। Bye bye students, take care.